प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने वीडियो कॉन्फरेंस के माधिम से राष्टी मापी की सम्मेलन दो हजार रिकिस के उद्गाटन सत्र को किया संबोधित कहा गुणवत्ता और विश्वसनियता अब्रांड इंडिया की होने चाहिए आधार स्तंभ उन्होंने भारतिय व्य शग्यों द्वारा हासिल की गई सफलताओं की भी सारहना की केंदर सरकार और किसान संगठनों की बीच अगले दौर की वारता आज नई दिल्ली में क्रिशी मंत्री नरेंदर तौमर पहले ही किसान संगठनों को नियूंतम समर्थन मूले और मंडी परनाली पहले की तरह जा प्रभावकारिता सुनिश्चित करने के लिए विभिन चरणों में किये गए हैं इसके ट्रायल उत्रपरदेश के मुराद नगर में शमशान घाट में चट गिरने के दुरगटना की संबंध में ई-ई-ओ, जे-ई और सुपरवाइजर गिरफतार इस दुरगटना में अब तक 25 लोगों की जा चुकी है जान 13 अन्य घायल लोगों का इलाज जारी राजस्थान की जालावाड जिले में मृत कोमों में वर्ड फ्लू की पुष्टी होने के बाद अलर्ट घोशित, पशुपालन विभागने राजस्तर पर नियंतन कख्ष की अस्थापित और प्रभावी निगरानी के लिए जिले में भेजे दल देश में COVID-19 से ठीक होने वालों की दर बढ़कर हुई 96.19 प्रत्षत, भारत में अब तक 99,46,000 से रिक लोग संक्रमन से हो चुकी हैं ठीक, जबकी लगभग 2,43,000 मरीज अभी भी उप्चारा धीन भारत में क्रोना संक्रमन के कुल मामलों की संख्या एक क्रोड तीन लाग के पार हुई अब तक इस महमारी से 1,49,649 लोगों की जा चुकी है जान बिहार में आज से सभी शैक्षनिक संस्थान फिर से खुले, विद्धियालों, महाविद्धियालों और कोचिंग संस्थानों में केवल 50 प्रतिशत छात्रों को वो अभीभावकों से लिखित सहमेती लेने के बाद ही कक्षाओं में भाग लेने की अनुमती अमेरिकी चुनाब में हार का सामना करने वाले राष्टपती डुनाल्ड ट्रम्प एक नए विवाद में घिरे चुनाब परियनाम बदलने के लिए दवाब डालने का ओडियो हुआ वाइरल आज विश्व ब्रेल दिवस द्रिश्टी बाधित लोगों के लिए ब्रेल लीपी तयार करने वाले अविश्कारक लुई ब्रेल की जियनती को ये दिन है समर्पेत